गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के physics सब्जेक्ट के chapter electric charge and electric field, अर्थात विद्युत आवेश तथा विद्युत क्षेत्र से संबंधित वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको सभी प्रकार के कंपटीशन Exam, बोर्ड Exam तथा आईआईटी व पीएमटी एग्ज़ाम्स में देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करते हैं क्वेश्चंस की। फर्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो आवेश के एसआई मात्रक व सीजीएस मात्रक में संबंध बताना है और उनके बारे में कुछ क्वेश्चन की बात करेंगे। तो आंसर की बात की जाए तो जो आवेश का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है कूलाम, तथा सीजीएस पद्धति में जो आवेश का मात्रक होता है उसे हम बोलते हैं ईएसयू, अर्थात इलेक्ट्रोस्टैटिक मात्रक, अर्थात उसका दूसरा नाम हम बोले तो स्टेट कूलाम भी बोल सकते हैं। और इनके मध्य जो संबंध की बात की जाए वो क्या होता है, जो एक कूलाम आवेश होता है उसका मान तीन गुणा दस की पावर नौ ई एस यू मतलब स्टेट कूलाम के बराबर होता है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आवेश का सबसे बड़ा मात्रक वह सबसे छोटे मात्रक के बारे में बताना है हमने को। तो याद रखना है सबसे बड़ा जो मात्रक होता है वो होता है फेराडे। क्या होता है याद रखना, फेराडे होता है, क्योंकि बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो सकते हैं, क्योंकि एक अपन पढ़ेंगे चैप्टर विद्युत धारिता वाले में, एक नाम आएगा फेरेड, और अभी मैंने बताया है कि आवेश का सबसे बड़ा मात्रक होता है वो क्या होता है, फेराडे। तो याद रखना है फेरेड जो मात्रक होता है वो होता है धारिता का, जो लेकिन जो फेराडे जो मात्रक होता है वो होता है विद्युत आवेश का। तो सिंपल सी बात है, याद रखना है जो फेराडे मात्रक होता है वो होता है विद्युत आवेश का, जो फेरेड जो मात्रक होता है वो विद्युत धारिता का होता है। तो अब अपने क्वेश्चन की बात की जाए तो आवेश का जो सबसे बड़ा मात्रक होगा उसे क्या बोलते हैं, फेराडे बोलते हैं। तथा सबसे छोटे मात्रक की बात की जाए उसे हम बोलते हैं ई एस यू, अर्थात स्टेट कूलाम, जो भी आपको बताया था इससे पहले वाले क्वेश्चन में। अब बात की जाए, एक छोटा सा संबंध है, इसके बारे में कई बार पूछ भी लिया जाता है कि जो बताया जाता है कि आवेश का सबसे बड़ा मात्रक फेराडे होता है। कैसे? क्योंकि एक फेराडे के अंदर छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम आवेश होते हैं। इस कारण फेराडे को आवेश का सबसे बड़ा मात्रक कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, आवेश पर वेग, गति, चाल का क्या प्रभाव पड़ता है? एग्जाम्पल के लिए जैसे बोल दिया गया, किसी कण का वेग प्रारंभ में 10 मीटर प्रति सेकंड था, चेंज करके 15 कर दिया, 9 कर दिया, कम कर दिया। कहने का मतलब है या तो वेग कम कर दे, ज़्यादा कर दे, या फिर जीरो से कुछ वेग में वृद्धि कर दे। तो इस स्थिति में जो आवेश के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है उसके बारे में अपन बात करेंगे। तो याद रखना है, किसी भी कण के आवेश पर वेग का बोल दे, गति का बोले या फिर चाल का, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। क्यों नहीं पड़ता है, कारण भी आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि हम हमारे पास एक टॉपिक है आवेश की निश्चितता। इसके कारण जो आवेश का मान अपरिवर्तित रहता है। लेकिन थोड़ा सा दिमाग और लगाएं, क्योंकि जितना डीपली पढ़ने की कोशिश करोगे क्वेश्चन बनते जाएंगे, जितने क्वेश्चन बनेंगे कन्फ्यूजन आएगा। कन्फ्यूजन तभी सॉल्व होगा जब आपको सभी चीज़ें मालूम होगी। तो एक चीज़ ये ज़रूर याद रखनी है कि वेग चेंज नहीं होता, लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी है जहाँ पर वेग भी चेंज हो सकता है। तो उस कंडीशन की बात की जाए तो याद रखना है, यदि किसी कण का वेग, जैसे कोई भी इलेक्ट्रॉन ले लिया, प्रोटॉन ले लिया, एक कण ही है, ठीक है, उसका वेग यदि प्रकाश के वेग, प्रकाश का वेग अपन जानते हैं कितना होता है, तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड के लगभग बराबर हो। यदि कण का वेग अगर प्रकाश के वेग के लगभग बराबर आ रहा है तो इस स्थिति में आवेश गति पर निर्भर करता है, अन्यथा नहीं करता है। लेकिन अपन बात की जाए, जैसे मान लिया कोई इलेक्ट्रॉन है, उसका वेग अगर मैं बोल दूं अपने पास निकल के आ रहा है two point nine one into ten की पावर एट मीटर प्रति सेकेंड, अर्थात बोल सकते हैं ये जो इलेक्ट्रॉन का जो वेग है लगभग प्रकाश के वेग के बराबर आ रहा है, आ रहा है। इस स्थिति में जो इलेक्ट्रॉन का जो आवेश है वो चेंजमेंट हो सकता है, लेकिन ऐसी स्थिति आपको कभी प्राप्त नहीं होगी। इस कारण बोला जाता है कि जो कण का आवेश होता है वो वेग पर, चाल या गति पर निर्भर नहीं करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, अपन ने पढ़ा था भाई अगर आवेश अगर गति करने लगे तो उस स्थिति में जो आवेश किस प्रकार के क्षेत्र उत्पन्न करता है। तो याद रखना बहुत इजी क्वेश्चन, इस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम्स में। तो याद रखना अगर कोई भी आवेश स्थिर है, स्थिर का मतलब है उसका वेग का मान जीरो है, अर्थात कि, किसी कण का वेग अगर शून्य है तो वह आवेश सिर्फ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। यदि अब सेकंड पॉइंट आ जाए, यदि आवेश गतिशील हो, गतिशील का मतलब प्रारंभ में वेग जीरो है लेकिन कुछ टाइम बाद में उसका वेग बढ़ के कितना भी हो गया, जैसे दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, ठीक है, उस स्थिति में क्या होगा, जो आवेश होगा वो क्या करेगा, विद्युत क्षेत्र तो उत्पन्न करेगा क्योंकि वो आवेश है, तथा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा क्योंकि वो गतिशील अवस्था में आ गया है। तो याद रखना है कि आवेश के कारण तो उत्पन्न होता है विद्युत क्षेत्र तथा उसकी गति के कारण जो क्षेत्र उत्पन्न हुआ उसे क्या बोलेंगे अपन, चुंबकीय क्षेत्र। तो दो प्रकार के क्वेश्चन हुए। अब थर्ड क्वेश्चन की बात की जाए, यदि कोई आवेश है अगर त्वरित गति करने लगे, ठीक है, या फिर उसको परिवर्तित कर दिया जाए, तो क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि कोई भी त्वरित या परिवर्तित आवेश किस प्रकार के क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे कि जो त्वरित आवेश है वो विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र तो उत्पन्न करते ही हैं, लेकिन वेग में परिवर्तन के कारण क्या उत्पन्न करते हैं, विद्युत चुंबकीय तरंग अर्थात इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव उत्पन्न करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, अब कोई भी आवेश अगर गति कर रहा है तो उसके कारण कोई ना कोई तो बल उत्पन्न होता होगा। तब इन बल की बात की जाए तो याद रखना है यदि आवेश स्थिर है तो वह स्थिर आवेश कौन सा बल उत्पन्न करता है, कूलाम बल, ये जिसे क्या बोलते हैं, स्थिर विद्युत बल भी कहा जाता है। इसका मान निकालने के लिए फॉर्मूला अपने पास F equal to K Q one Q two upon R square, जहाँ पर क्यू वन क्यू टू तो क्या है, आवेश के मान है, तथा आर क्या है, दोनों आवेश के मध्य की दूरी, तथा के क्या है, कूलाम नियतांक। अब इसी से रिलेटेड, गति से रिलेटेड क्वेश्चन है कि अगर आवेश क्या हो, गतिशील हो, तो उस स्थिति में जो कौन सा बल उत्पन्न होगा, तो याद रखना है आवेश की गतिशील अवस्था में होने पर आवेश उत्पन्न करता है लोरेंज बल। अब लोरेंज बल का जो फॉर्मूला होगा उसकी बात की जाए तो क्या बोल सकते हैं कि जो लोरेंज बल होता है वो विद्युत बल व चुंबकीय बल के योग के बराबर होता है। अर्थात आवेश है, इस कारण विद्युत बल उत्पन्न हुआ, गतिशील अवस्था में इस कारण चुंबकीय बल उत्पन्न हुआ। इन दोनों को मिलाने पर जो बल उत्पन्न हुआ उसे हम बोलेंगे लोरेंज बल, जो आगे के अध्याय में हम पढ़ेंगे। जिसका फॉर्मूला क्या है, अपन विद्युत बल के फॉर्मूले की बात की जाए तो वो हो गया क्यू ई, तथा चुंबकीय बल का फॉर्मूला जो होगा वो होगा Q V B sine theta, जहाँ पे वी क्या है वेग है, बी क्या है चुंबकीय क्षेत्र है, क्यू है आवेश तथा ई है विद्युत क्षेत्र। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए कि आवेश के क्वांटम प्रकृति, भाई आपने सुना होगा आज तक कि कोई भी आवेश होता है उसकी क्वांटम प्रकृति होती है। इस बात की जो खोज है किसने की, क्वेश्चन कई बार पूछा है, तो याद रखना है जो आवेश का जो क्वांटम प्रकृति है उसकी खोज की थी रॉबर्ट ए मिलिकन ने की थी। उन्होंने अपने तेल बूंद प्रयोग द्वारा आवेश की क्वांटम प्रकृति की खोज की थी। अगर किसी स्टूडेंट को तेल बूंद प्रयोग के बारे में डिटेल से जानना हो या फिर क्वांटम प्रकृति के बारे में जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, जिसे मैं और डिटेल से बता पाऊँगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए कि कोई भी वस्तु है उस पर जो आवेश की जो न्यूनतम मात्रा अपन बाँध सकते हैं कि कम से कम इतना आवेश होना चाहिए, तो उस आवेश का मान होता है एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, जो आवेश किसी भी वस्तु पर आवेश की जो उपस्थिति है उसका अध्ययन हम किस उपकरण की सहायता से कर सकते हैं? तो याद रखना है किसी भी वस्तु पर आवेश की जो उपस्थिति है उसका अध्ययन हम विद्युत दर्शी से भी कर सकते हैं, जिसे हम इलेक्ट्रोस्कोप भी बोलते हैं, या फिर स्वर्ण पत्र विद्युत दर्शी से भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रोमीटर से भी कर सकते हैं, वोल्टामीटर से भी कर सकते हैं तथा प्रक्षेप धारा मापी से भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन बन के आता है कि भाई कंफ्यूज ना हो उसके लिए मैं बता देता हूँ। एक हम पढ़ेंगे वोल्ट मीटर और अभी मैंने बताया है वोल्टामीटर। तो याद रखना जो वोल्ट मीटर होता है वो विभव या विभवांतर मापने के लिए काम में लिया जाता है, जबकि जो वोल्टामीटर होता है वो होता है किसी वस्तु पर आवेश की उपस्थिति को ज्ञात करने में किया जाता है। तो याद रखना है वोल्टामीटर है एक आवेश की उपस्थिति ज्ञात करने का उपकरण। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, अभी अपने पढ़ा था सीजीएस पद्धति में जो आवेश का मात्रक है स्टेट कुलाम। अब और भी मात्रक होते हैं जिनकी हम बात करें, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सीजीएस पद्धति में आवेश के अपने को अन्य मात्रक और बताने हैं। तो आंसर की बात की जाए, एक तो होता है स्टेट कुलाम जिसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट बोलते हैं, जिसका अन्य नाम क्या होता है, फ्रैंकलिन होता है। तो याद रखना है सीजीएस पद्धति में आवेश के जो मात्रक होंगे वो एक तो स्टेट कुलाम, ईएसयू भी बोल सकते हैं या फिर फ्रैंकलिन भी बोल सकते हैं। तो तीन नाम तो ये हो गए, और एक होता है ईएमयू अर्थात इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट अर्थात विद्युत चुंबकीय मात्रक, जिसका अन्य नाम क्या होता है, परम कुलाम। तो याद क्या रखना है, सीजीएस पद्धति में जो आवेश के मात्रक होते हैं वो क्या होते हैं, state coulomb, ESU, Franklin, EMU, या फिर ये भी नाम आ जाए विद्युत चुंबकीय मात्रक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मात्रक, एक ही बात है, या फिर परम कुलाम। इनमें से कोई भी क्वेश्चन किस हिसाब से आएगा, आपको ऑप्शनल क्वेश्चन दे दिया कि इनमें से कौन सा मात्रक आवेश का है, तो अपने को सारे नाम मालूम है, तो अगर किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए हम आंसर दे सकते हैं। एक छोटी सी बात याद रखनी है, जो एक परम कुलाम होता है अर्थात ईएमयू भी बोल सकते हैं, ठीक है, उसके अंदर दस कुलाम होते हैं। तो याद रखना है कि जो ऐसा ही मात्रक है और जो परम कुलाम है उसके मध्य अगर संबंध की बात की जाए तो एक ईएमयू या फिर एक परम कुलाम बराबर होता है दस कुलाम के बारे में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, आवेश के मूल गुण बताने हैं कि आवेश के कौन से ऐसे गुण हैं। तो बात की जाए तो याद रखना है कि जो आवेश होते हैं वो योज्यता, योज्यता मतलब योगफल नियम का पालन करता है। कहने का मतलब है, एग्जाम्पल की बात की जाए जैसे ये कोई एक निकाय मान लिया जिसमें तीन प्रकार के आवेश है, क्यू वन जिसका मान प्लस पाँच कुलाम है, क्यू टू मान लिया जिसका मान माइनस का चार कुलाम है, और क्यू टू क्यू थ्री बराबर कितना है, प्लस के दो कुलाम। तो इस स्थिति में जो पूरा निकाय होगा उसका जो कुल आवेश होगा वो योज्यता नियम के आधार पर ज्ञात किया जाएगा। तो कैसे होगा? तो जो टोटल आवेश होगा इन सभी आवेशों को इनके चिन्ह सहित जोड़ देंगे। जैसे प्लस पाँच है तो प्लस पाँच लिख दिया, माइनस चार है तो माइनस चार लिख दिया, प्लस दो है तो प्लस दो। इन सबको कैलकुलेट करेंगे तो जो आंसर आएगा उसका मान क्या आएगा, प्लस तीन निकल के आ रहा है। तो इस हिसाब से अपन किसी भी निकाय का कुल आवेश ज्ञात कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, सॉरी अब नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए तो जो आवेश होता है वो संरक्षण नियम का पालन करता है। संरक्षण नियम अपन पढ़ते हैं, किसी भी प्रकार का संरक्षण नियम की बात की जाए, जैसे अपन ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हैं संवेग संरक्षण, ऊर्जा संरक्षण, उन सब में क्या है कि किसी भी स्थिति में ना तो ऊर्जा नष्ट कर सकते हैं ना ग्रहण कर सकते हैं, अर्थात कुल ऊर्जा का मान हमेशा नियत रहता है, अर्थात सुरक्षित रहता है। उसी प्रकार किसी भी वस्तु का जो आवेश होता है हमेशा संरक्षित होता है, जिसका हम डिटेल से आगे के पॉइंट्स में पढ़ेंगे। अब थर्ड गुण की बात की जाए वो होता है आवेश की निश्चितता। आवेश की निश्चितता भी पीछे के क्वेश्चन में अपन ने पढ़ा था कि वेग, वेग का प्रभाव जो होता है आवेश पर नहीं पड़ता है, वही है आवेश की निश्चितता। और नेक्स्ट गुण है वो है आवेश का क्वांटीकरण, या फिर सुना होगा किसी से कि जो आवेश की जो क्वांटम प्रकृति होती है, या फिर बहुत बार आपने सुना होगा कि भाई क्वांटम PHYSICS जिसके अकॉर्डिंग हम फ्यूचर में जा सकते हैं, तो सब कुछ जो भी है वो क्या इस क्वांटम रियलिटी के अंदर है। तो इसके बारे में हम और भी डिटेल से पढ़ेंगे। तो अब लेकिन अभी क्या याद रखना है कि आवेश के जो चार मूल गुण होते हैं, एक तो होता है आवेश की योज्यता या फिर योगफल, सेकंड होता है आवेश संरक्षण, थर्ड होता है आवेश की निश्चितता, तथा फोर्थ होता है आवेश का क्वांटीकरण, जिसमें अपन फॉर्मूला निकालते हैं आवेश का Q equal to plus minus N E, जहाँ पर एन क्या है, पूर्णांक संख्या या फिर इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉनों की संख्या, तथा ई क्या है, मूल आवेश या फिर इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए कि किसी भी वस्तु के आवेश पर द्रव्यमान का क्या प्रभाव पड़ता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो याद रखना है, यदि किसी वस्तु पर आवेश अगर धनात्मक है, धनात्मक का मतलब क्या है, द्रव्यमान में कमी हो रही है, ठीक है। इस स्थिति में फॉर्मूला काम में लेंगे अपन डेल एम मतलब परिवर्तित द्रव्यमान, उसका मान होगा प्लस माइनस एन, एन मतलब इलेक्ट्रॉन या फिर प्रोटॉन की संख्या या फिर स्थानांतरित इलेक्ट्रॉनों की संख्या गुणा एम ई अर्थात इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, जिसका मान जानते हैं 9.1 गुना दस की पावर इकतीस किलोग्राम होता है। अगर सेकंड, अगर आवेश क्या हो, ऋणावेशित हो, तो उस स्थिति में जो द्रव्यमान में क्या होता है, वृद्धि होती है। तो ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना, अपने को याद रखना है कि अगर किसी वस्तु पर पॉजिटिव आवेश है तो उसके द्रव्यमान में होती है कमी, यदि ऋणात्मक आवेश है तो उस स्थिति में द्रव्यमान में होती है वृद्धि। इसको हम याद कर सकते हैं इस फॉर्मूले की सहायता से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, अभी हम पढ़ेंगे कूलाम बल तथा विद्युत क्षेत्र। तो इनकी कोई ना कोई तो शर्त होगी जिस पर ये कार्य करते होंगे। तो याद रखना है कि कूलाम बल, एक कूलाम बल का भी फॉर्मूला अपन पढ़ेंगे, F equal to K Q one Q two upon R square. ये तो हो गया अपना कूलाम बल का फॉर्मूला। और अभी एक आगे के टॉपिक्स में पढ़ेंगे विद्युत क्षेत्र का formula K Q upon R square, ठीक है। तो यहाँ पे आर क्या है, दूरी है, आर क्यू, क्यू क्या है, आवेश है, के क्या है, कूलाम नियतांक, एफ क्या है, कूलाम बल, और ई क्या है, विद्युत क्षेत्र। तो इन दोनों की शर्त क्या है कि कब ये दोनों रूल फॉलो होंगे, अर्थात किस स्थिति में कूलाम बल कार्य करेगा और किस स्थिति में विद्युत क्षेत्र कार्य करेगा। तो याद रखना है इन दोनों की शर्त क्या होती है कि कूलाम बल के लिए या फिर विद्युत क्षेत्र के लिए जो दूरी होती है, जो आर का जो मान होता है, उसका मान 10 की पावर माइनस पंद्रह मीटर अर्थात नाभिकीय त्रिज्या से अधिक होना चाहिए या फिर उसके बराबर होना चाहिए।
तथा अनंत से कम होना चाहिए। इस स्थिति अगर इस प्रकार की दूरी की स्थिति है तो उस स्थिति में जो कूलाम बल है या फिर जो विद्युत क्षेत्र है वो अपन ज्ञात कर सकते हैं। एग्जाम्पल की बात की जाए, यदि दूरी अपने को दे रखी है दस की पावर माइनस सोलह मीटर, तो इस स्थिति में अपने को कूलाम बल ज्ञात करना है। तो अपने शर्त देखेंगे सबसे पहले कि दूरी कितनी होनी चाहिए, दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर से अधिक होनी चाहिए। तो याद रखना है कि माइनस के अंदर अगर घात बढ़ रही है, मतलब पंद्रह से सोलह हो रही है, सत्रह हो रही है, तो माइनस में तो इसे क्या बोलते हैं, कम, तथा प्लस में क्या बोलते हैं, इसे अधिक बोलेंगे। तो याद रखेंगे दस की पावर माइनस सोलह, दस दस की पावर माइनस सत्रह, दस की पावर माइनस अट्ठारह, ये सब दूरियाँ तो क्या है, दस की पावर माइनस पंद्रह से छोटी है, तथा दस की पावर माइनस चौदह, माइनस तेरह या फिर प्लस की कोई भी घात, ये सब क्या है, दस की पावर माइनस पंद्रह से अधिक है। तो याद रखना है इस स्थिति में जो कूलाम बल है तथा विद्युत क्षेत्र है वो उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, और इस स्थिति में अपन उत्पन्न कर सकते हैं। तो क्वेश्चन क्या था, जब दूरी का मान दस की पावर माइनस सोलह मीटर हो तो कूलाम बल अपने को ज्ञात करना है। तो इसका सिंपल सा आंसर होगा, इस स्थिति में जो कूलाम बल होगा, जो एफ का जो मान होगा, उसका मान होगा शून्य। तो पूछ ले भाई क्यों होगा, क्योंकि दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर से कम दूरी अर्थात दस की पावर माइनस सोलह है, इस पर जो कूलाम बल वो कार्य नहीं करता है। कौन सा बल कार्य करता है, नाभिकीय बल। इस कारण कूलाम बल का मान हो जाएगा जीरो। अब सेकंड एग्जाम्पल की बात की जाए, यदि दो आवेश दे रखे हैं Q1 और Q2, दोनों के मान मान लिए अपन ने दो कूलाम है, अलग अलग भी ले सकते हैं अभी, लेकिन मैंने माना है सेम सेम कि दो कूलाम, तथा दूरी का मान कितना है दस की पावर माइनस चौदह, तो इस स्थिति में कूलाम बल अपने को ज्ञात करना है। तो दूरी की बात की जाए दस की पावर माइनस पंद्रह से अधिक है तथा अनंत से छोटी है, उस स्थिति में अपन को फॉर्मूला जानते हैं कूलाम बल का, K Q one Q two upon R square. इनकी वैल्यू रख दी, के का वैल्यू होती है नौ गुणा दस की पावर नौ और क्यू वन का मान दो और क्यू टू का मान भी अपन ने दो माना है। दूरी की बात की जाए दस की पावर माइनस चौदह है, उसका स्क्वायर करेंगे तो इसको अगर सोल्व करें तो इसका मान आएगा क्या चीज़, छत्तीस गुणा दस की पावर सैंतीस कूलाम। तो याद क्या रखना है कि अगर दूरी दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर से कम है तो कूलाम बल नहीं लगेगा। अगर दस की पावर माइनस पंद्रह से अधिक तथा अनंत से छोटी है तो इस स्थिति में कूलाम बल भी लगेगा और विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, कोई पूछ लिया आपको कोई भी नाभिक है, नाभिक का संकेत क्या होता है? एक्स। एक्स मतलब कोई भी तत्व हो गया, जैसे कार्बन, हेलोजन, कोई भी तत्व हो गया, ठीक है, उसका साइन ए क्या होता है? उसका द्रव्यमान संख्या होता है, और जेड परमाणु क्रमांक या फिर इलेक्ट्रॉन या फिर प्रोटॉन की संख्या। तो अपने को क्या दे रखा है? नाभिक छः सी बारह। इस पर अगर कोई पूछे इस पर आवेश का मान ज्ञात करना, तो इस पर आवेश कितना होगा? तो इसका फॉर्मूला होता है, अपन ने आवेश का एक ही फॉर्मूला पढ़ा है, Q equal to N E. तो यहाँ पर नाभिक का अगर आवेश निकालना चाहें तो यहाँ पर एन की जगह अपन क्या काम में लेंगे? जेड। क्यों? क्योंकि एन होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, उसी हिसाब से यहाँ पे जेड भी क्या है? प्रोटॉन की संख्या या फिर इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो जेड और ई को, जेड और एन को बराबर लिख सकते हैं, तो उस हिसाब से फॉर्मूला हो गया है Q equal to Z E. यहाँ से आंसर निकालना चाहें तो Q का मान क्या होगा? जेड का वैल्यू क्या है? छः है, तो छः रख दिया। ई का मान अपन जानते हैं एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा नाइन पॉइंट सिक्स गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम। तो इस हिसाब से हम किसी भी नाभिक का हम आवेश ज्ञात कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात की जाए कि प्रकृति में कौन सी स्थिति होगी जब हम बोल सकते हैं कि ये आवेश उपस्थित है या नहीं है, इसे हम आवेश बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते हैं। तो याद रखना है, प्रकृति में आवेश के अस्तित्व की जो शर्त है वो क्या होती है। तो याद रखना है कि जो फॉर्मूला पढ़ते हैं अपन Q equal to N E, इसके अंदर जो एन का जो वैल्यू अपन निकालें, मतलब एन का जो मान निकालेंगे वो हमेशा क्या आना चाहिए, पूर्णांक संख्या आना चाहिए। पूर्णांक संख्या मतलब एक आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, चार आ गया, इस हिसाब से मतलब पूर्ण संख्या आनी चाहिए ना। तो पॉइंट के अंदर आना, आना चाहिए, जैसे जीरो पॉइंट दो आ गए, ये नहीं आने चाहिए। ना ही अनुपात में आने चाहिए, जैसे एक बटा दो आ गए, दो दो बटे तीन आ गए, ठीक है। तो याद रखना है कि आवेश उसी बोलेंगे जिसके लिए एन का मान निकालें और वो क्या है, पूर्ण संख्या है। एग्जाम्पल की बात की जाए यदि Q का मान अपने को दे रखा है तीन पॉइंट दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम, तो अपने को बताना है कि ये आवेश है या नहीं है। तो अपन ने फॉर्मूला पढ़ा है Q equal to N E, यहाँ से एन का मान निकालें तो ई का आएगा, भाग में आएगा, तो एन का फॉर्मूला क्या हो गया, Q बटे ई। Q का मान अपने को दे रखा है तीन पॉइंट दो गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, और ई का मान अपन जानते हैं एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस। इनको सोल्व करें तो दस की पावर उन्नीस से दस की पावर माइनस उन्नीस कैंसिल, एक पॉइंट से एक ये पॉइंट भी कैंसिल, तो बच गया क्या सोलह बच सोलह बत्तीस बटे सोलह, इसमें भाग दिया तो एन का मान क्या आया दो। तो दो क्या एक पूर्णांक संख्या है, तो कह सकते हैं इस आवेश का क्या होगा, अस्तित्व हो गया। अब सेकंड एग्जाम्पल की बात की जाए, जैसे Q का मान दे रखा है चार पॉइंट छः गुणा गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कुलाम, तो बताना है आवेश का अस्तित्व होगा या नहीं होगा। तो अपन एन का वही formula Q upon E, Q Q का अपने को मान दे रखा है चार पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, उसमें ई का मान भाग देंगे एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस का, दस की पावर उन्नीस से दस की पावर उन्नीस कैंसिल हो गए, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, बच गया गया छियालीस बट्टे सोलह, इसको सोल्व करेंगे तो तेईस बटे आठ, मतलब पॉइंटों के अंदर संख्या आएगी या फिर अनुपात में आ रही है। तो मैंने अभी बताया था कि एन का मान क्या आना चाहिए, एक पूर्ण संख्या आ रही है, लेकिन अपने पास पूर्ण संख्या नहीं आ रही है, इस कारण क्या बोलेंगे, इस आवेश मतलब चार पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस का कोई अस्तित्व नहीं है। तो याद रखना है, आवेश क्या अस्तित्व ज्ञात करने के लिए अपन सबसे पहले एन मतलब स्थानांतरित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करेंगे। यदि उसका मान पूर्णांक संख्या है तब तो आवेश संभव है, नहीं तो नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, यदि कोई आवेशित कण विद्युत क्षेत्र में गति करने लगे तो उस गति के कारण उस कण का जो पथ होगा वो किस प्रकार का होगा। तो बात की जाए समरूप विद्युत क्षेत्र में कण की स्थिति की बात करेंगे। समरूप विद्युत क्षेत्र किसे बोलते हैं? ऐसा विद्युत क्षेत्र जिसका प्रत्येक स्थिति पर मान क्या हो, समान हो। कहने का मतलब क्या है कि जैसे ये एक छोटा सा भाग मान लिया अपन ने, इसको मैंने चार भागों में डिवाइड कर लिया कर लिया। यहाँ पे अगर विद्युत क्षेत्र दो है तो यहाँ पर भी दो होना चाहिए, यहाँ पर भी दो होना चाहिए और यहाँ पर भी दो होना चाहिए। तो समरूप जहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान एक समान हो उसे क्या बोलेंगे, समरूप विद्युत क्षेत्र। तो अब बात कर रहे हैं समरूप विद्युत क्षेत्र में अपन कण के पथ की बात करेंगे। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है, यदि कण विद्युत क्षेत्र के अनुदिश अर्थात थीटा कोण पर स्थित हो या फिर अनुदिश गति करे तो इस स्थिति में जो कण का पथ होगा वो क्या होगा? सरल रेखीय होगा। अब सेकंड पॉइंट की बात की जाए, यदि किसी कण को विराम अवस्था से स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ दिया जाए, जैसे कोई कण प्रारंभ में स्थित है, उसे हमने विद्युत क्षेत्र के अंदर छोड़ दिया, तो उस स्थिति में वो गति किस प्रकार करेगा? तो याद रखना है कि स्वतंत्रता पूर्वक छोड़ने पर विराम अवस्था से जो कण का जो पथ होता है वो होता है सरल रेखीय होता है। उस थर्ड पॉइंट की बात की जाए, यदि कोई कण विद्युत क्षेत्र के अनुदिश नहीं है, अनुदिश नहीं है तो मतलब दो स्थिति हो सकती है, या तो वो प्रति समांतर हो मतलब 180 डिग्री पर हो, या फिर लंबवत हो, या मतलब 90 डिग्री पर हो, तो इन दोनों स्थिति में जो कण का जो पथ होगा वो होगा परवलयाकार होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, आवेश के स्थिर बल अर्थात कूलाम बल तथा विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होती है वो किस प्रकार होती है? तो अच्छा क्वेश्चन है, इस पे बहुत क्वेश्चन बन सकते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पे हम देखेंगे आवेश देखेंगे सभी प्रकार के, यहाँ पे उनकी दिशाएँ देखेंगे और इनके प्रबलता, इनके मान देखेंगे, कम कहाँ होता है, ज़्यादा कहाँ पर होता है। तो फर्स्ट बात की जाए तो फर्स्ट बात की जाए तो आवेश अपने पास किस प्रकार का है? अगर धनात्मक हो तो धनात्मक आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र हो या फिर कूलाम बल हो, दोनों की दिशा क्या होगी? बाहर की तरफ, जिसे हम इस डायग्राम में दर्शा रहे हैं। इस स्थिति में जो बल होगा अधिक प्रबल होगा। अब सेकंड बात की जाए, अगर आवेश ऋणात्मक हो तो इन विद्युत बल व विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी वो अंदर की तरफ होगी। इस डायग्राम में आप दे सकते हैं, अंदर की तरफ दर्शा रखी है। और जो प्रबलता होती है उसमें कमी होती है ऋणात्मक आवेश के कारण। थर्ड पॉइंट, अगर आवेश का कोई युग्म हो, युग्म मतलब एक जोड़ा हो जिसमें दो आवेश हो, उसमें भी कंडीशन है कि अगर आवेश प्रकृति समान है, समान प्रकृति का मतलब क्या है, आवेश या तो दोनों प्लस के हो या फिर दोनों माइनस के हो तथा प्रकृति समान ही परिमाण हो। तो इस स्थिति में क्या होगा, जैसे दो प्लस आवेश मान लिए, इनका परिमाण भी समान है, ये भी प्लस क्यू है और ये भी प्लस क्यू है। तो अपन पढ़ते हैं कि दो समान प्रकृति के आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, तो क्या लिखेंगे, इस स्थिति में जो इन दोनों बलों की बल या विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी प्रतिकर्षण के कारण बाहर की तरफ होगी। प्रतिकर्षण होगा तो बल की बल या वह विद्युत क्षेत्र की प्रबलता में क्या होगी, कमी आएगी, मतलब नगण्य प्राप्त होगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, प्रकृति समान है, लेकिन परिमाण विपरीत है, मतलब असमान है। एग्जाम्पल की बात, प्रकृति समान, जैसे ये प्लस का कुलाम है, ये प्लस का चार सी कुलाम, मतलब चार कुलाम है। प्रकृति समान है लेकिन परिमाण अलग अलग है। यहाँ पर एक कुलाम हो गया, यहाँ पर क्या है, चार कुलाम हो गया। तो प्रतिकर्षण तो होगा लेकिन बहुत ही कम। तो क्वेश्चन कई बार डिटेल से अगर पढ़ना चाहें तो याद रखना है, प्रतिकर्षण समान आवेश में कम होता है जब दोनों के परिमाण समान हो, लेकिन परिमाण समान नहीं हो तो उस स्थिति में आकर्षण भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि उस स्थिति में जो ज़्यादा आवेश होगा वो कम परिमाण के आवेश को अपनी तरफ आकर्षित करेगा, लेकिन मात्रा में बहुत ही नगण्य होगा। तो याद रखना, नगण्य मात्रा में आकर्षण भी हो सकता है। लेकिन अगर ट्वेल्थ लेवल तक की बात की जाए तो हम इतना ही पढ़ेंगे कि समान आवेशों में सिर्फ प्रतिकर्षण होता है। किसी कंपटीशन Exam या फिर <clears throat> डिटेल स्टडी में पढ़ेंगे तो उसमें आगे पढ़ेंगे कि समान में प्रतिकर्षण भी हो सकता है जब विपरीत, सॉरी, जब असमान परिमाण के आवेश हो, लेकिन प्रबलता में वृद्धि हो जाएगी। क्यों? जो प्लस चार सी आवेश है, मतलब चार कुलाम आवेश है, वो प्लस कुलाम को अपनी तरफ आकर्षित करेगा। इस कारण, आकर्षण के कारण जो प्रबलता होगी उसमें वृद्धि होगी। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात की जाए, यदि आवेश असमान प्रकृति का हो तथा उसका जो परिमाण हो समान हो, अर्थात एक विद्युत द्विध्रुव हो, तो उसमें जो विद्युत क्षेत्र होता है, जो विद्युत बल होता है, उसका मान अपन किस प्रकार ज्ञात करेंगे। तो याद रखना है, विद्युत द्विध्रुव है जिसमें परिमाण समान है, जैसे यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे प्लस क्यू है, लेकिन प्रकृति विपरीत है, यहाँ पे प्लस का है और यहाँ पर माइनस का है। तो इस स्थिति में जो आकर्षण होगा, क्योंकि प्लस है एक माइनस है, आकर्षण होगा, और दिशा होगी विद्युत क्षेत्र व विद्युत बल की, वो होगी प्लस आवेश से माइनस आवेश की। लेकिन याद रखना है, जो बल का मान होगा उसका मान शून्य होगा। क्यों? क्योंकि इसका जो आवेश, इसका जो बल है और इसका जो बल है, दोनों को अपन जोड़ेंगे, जोड़ते ही क्या होगा, जीरो। जैसे एक के लिए प्लस क्यू ही है, दूसरे के लिए माइनस क्यू है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, टोटल आवेश जीरो। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ तक के ही कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे।